नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। लालू प्रसाद यादव के बड़े लाल और bihar के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री Tej Pratap Yadav को रांची Police ने लंबा इंतजार करवा दिया। दरअसल चुनाव के बाद पहली दफा Tej Pratapyadav लालू प्रसाद यादव से मिलने रांची गए थे। उस दरमियान जेल मैनुअल को देखते हुए रांची Police ने सबसे पहले उन्हें पेइंग वार्ड में जाने की अनुमति नहीं दी, जिसके बाद से उन्हें घंटों इंतजार करना पड़ा। इस दरमियान Tej Pratapyadav ने क्या कुछ किया, पूरी डिटेल्स आपको बताते हैं। Bihar विधानसभा चुनाव संपन्न होने के बाद पहली दफा आरजेडी नेता Tej Pratapyadav अपने पिता और पार्टी प्रमुख लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करने के लिए रिम्स पहुंचे। हालांकि पिता से मुलाकात के लिए उन्हें थोड़ा इंतजार करना पड़ा, क्योंकि जेल प्रशासन की अनुमति मिलने से पहले ही वो रिम्स पहुंच गए थे। Tej Pratapyadav शनिवार दोपहर साढ़े बारह बजे रिम्स पहुंच गए, मगर तब तक उन्हें जेल अधिकारी से मुलाकात करने की अनुमति नहीं मिली थी। करीब 10 मिनट बाद उन्हें Police प्रशासन की चिट्ठी मिली और इसके बाद वो पेइंग वार्ड में भर्ती अपने पिता से मुलाकात करने पहुंचे। पिता पुत्र की ये मुलाकात करीब ढाई घंटे तक चली। Tej Pratapyadav दोपहर 3 बजे पिता से मुलाकात के बाद बाहर निकले। उन्होंने कहा कि bihar चुनाव बाद पिता का आशीर्वाद लेने और उनके स्वास्थ्य की जानकारी लेने आया हूं। इसके बाद उन्होंने भाजपा पर निशाना भी साधा। उन्होंने आगे कहा कि भगवा दल जिसके साथ रहता है उसे ही खा जाता है, इसलिए उन्हें अरुणाचल प्रदेश का उदाहरण दिया, जहां जेडीयू के कई विधायक भाजपा में शामिल हो गए। उन्होंने दावा किया कि bihar में भी ऐसा ही होने वाला है, सीएम नीतीश कुमार का वजूद खत्म होने वाला है। उन्होंने आगे कहा कि नीतीश कुमार की अगुवाई में चल रही जेडीयू और भाजपा सरकार जल्द ही गिर जाएगी। क्योंकि अंदर ही अंदर भाजपा सभी पार्टियों को खा रही है। जेडीयू के खिलाफ इसकी शुरुआत अरुणाचल से हो चुकी है। अब bihar में नीतीश की पार्टी का सफाया होगा। पिता के स्वास्थ्य पर Tej Pratapyadav ने कहा कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, लालू जी को किडनी की समस्या है। उल्लेखनीय है कि लालू प्रसाद यादव अपनी गंभीर बीमारियों का रिम्स में इलाज करा रहे हैं। पिछले सप्ताह लालू प्रसाद यादव के छोटे लाल तेजस्वी यादव भी उनसे मुलाकात करने रांची पहुंचे थे। तो लगातार हर मुद्दे को लेकर सरकार पर हमलावर रहने वाले Tej Pratapyadav को अपने पिता से मुलाकात करने के लिए घंटों इंतजार करना पड़ा। हालांकि काफी मशक्कत के बाद वो लालू प्रसाद यादव से मिल तो लिए, लेकिन इसके साथ जिस तरीके से उन्होंने प्रहार किया उसके बाद उनका बयान काफी सुर्खियों में रहा। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4nation। नमस्कार।